Hi, this is Ahmed Nawaz from BYTEONE Productions. Welcome to third lesson of Master Adobe Photoshop course Beginner to Pro. आज हम सिलेक्शन टूल्स को डिटेल में देखेंगे। अगर अभी तक आपने लेयर्स वाली वीडियो नहीं देखी तो लिंक डिस्क्रिप्शन में है, जाकर देख लें। So without further ado let's start. जी तो यहाँ पे मार्की टूल्स दी हुई हैं। अगर इस पर राइट क्लिक करें तो सबसे पहले रेक्टेंगुलर मार्की टूल है और उसके बाद इलेप्टिकल मार्की टूल है और यहाँ पे सिंगल रो मार्की टूल और सिंगल कॉलम मार्की टूल्स हैं। सिंगल रो मार्की टूल जो है, इसको अगर हम सिलेक्ट करके यहाँ पे क्लिक करें तो ये एक रो में पिक्सल्स को सिलेक्ट करेगा। इसी तरह सिंगल कॉलम मार्की टूल जो है, ये पिक्सल्स के कॉलम को जो है सिलेक्ट करेगा। तो मैं इसे यहाँ से अनसिलेक्ट करता हूँ और हम रेक्टेंगुलर मार्की टूल को देख लेते हैं। इससे हम स्क्वायर या रेक्टेंगुलर सिलेक्शन जो है बना सकते हैं। तो ये मैंने एक सिलेक्शन बनाई, आप ये डॉटेड लाइंस देख सकते हैं। इसके अंदर का जो एरिया है ये सिलेक्टेड एरिया है और इससे बाहर वाला जो है ये अनसिलेक्टेड है। तो इस सिलेक्टेड एरिया को हम एक्टिव एरिया भी कह सकते हैं, क्योंकि लेयर पे जो काम है हम इस सिलेक्टेड एरिया के अंदर ही कर सकते हैं, आप बाहर वाले हिस्से पे आप काम नहीं कर सकते। फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे एक लेयर क्रिएट करता हूँ और ब्रश टूल से यहाँ पे पेंट करता हूँ, तो आप देख सकते हैं यहाँ पे पेंट नहीं हो रहा क्योंकि ये हमारा एक्टिवेटेड एरिया नहीं है। तो यहाँ पे अगर मैं ब्रश टूल से स्ट्रोक करता हूँ तो आप देख सकते हैं यहाँ पे पेंट हो रहा है। तो इसे मैं यहाँ से डीसिलेक्ट कर रहा हूँ और इस लेयर को डिलीट करता हूँ। तो यहाँ पे कुछ ऑप्शंस दिए हुए हैं, इनको भी देख लेते हैं। ये ऐड टू सिलेक्शन का बटन है। अगर हम सिलेक्शन बनाएं और ऐड टू सिलेक्शन सिलेक्ट करें तो इससे जो है हम सिलेक्शन में मज़ीद ऐड कर सकते हैं। जो भी मैं सिलेक्शन बनाऊंगा इसमें ऐड होती रहेगी। इसी तरह यहाँ पे सब्ट्रैक्ट फ्रॉम सिलेक्शन का बटन है, इससे हम सिलेक्शन से माइनस कर सकते हैं। आप जो भी सिलेक्ट करेंगे अब वो माइनस हो रहा है और यहाँ पे जो है इंटरसेक्ट विद सिलेक्शन का बटन है। इससे ये होगा कि अब मैं जो नई सिलेक्शन बनाऊंगा और जो पहले से सिलेक्शन बनी हुई है इनका जो कॉमन एरिया है सिर्फ उसको सिलेक्ट करेगा, बाकी जो है वो अनसिलेक्ट कर देगा। तो आप यहाँ पे क्लिक करके डिसलेक्ट कर सकते हैं और कीबोर्ड से कंट्रोल डी प्रेस करके भी अनसिलेक्ट कर सकते हैं। इसके अलावा राइट क्लिक करके भी आप डिसलेक्ट कर सकते हैं। यहाँ मेन्यू में भी सिलेक्शन के ऑप्शंस मौजूद हैं, इनको भी देखते हैं। तो ये जो एक्शंस हैं आप शॉर्टकट की से भी परफॉर्म कर सकते हैं। मैं यहाँ पे एक सिलेक्शन बनाता हूँ। अब अगर आपने इस सिलेक्शन में ऐड करना है तो आप कीबोर्ड से शिफ्ट प्रेस करके सिलेक्शन बनाएं तो ये इसमें ऐड कर देगा। अब देखें जब मैं शिफ्ट प्रेस करता हूँ तो ऐड टू सिलेक्शन का बटन जो है वो ऑटोमेटिकली एक्टिव हो जाता है। तो यहाँ पे जो है ये इसमें ऐड कर देता है। इसी तरह अगर आपने माइनस करना है तो कीबोर्ड पे आल्ट प्रेस करें और यहाँ पे सिलेक्शन बनाएं तो ये सिलेक्शन में से माइनस कर देगा। और अगर आपने इंटरसेक्ट करना है तो आल्ट और शिफ्ट दोनों को एक साथ दबाएं और यहाँ पे सिलेक्शन बनाएं तो ये आप देख सकते हैं इसने इंटरसेक्ट कर दिया है यहाँ पे। तो इसे मैं डीसिलेक्ट करता हूँ यहाँ से। यहाँ पे हमारे पास स्टाइल्स दिए हुए हैं। ये नॉर्मल स्टाइल है, इससे हम फ्री स्क्वायर या रेक्टेंगल बना सकते हैं। परफेक्ट स्क्वायर सिलेक्शन बनाने के लिए आपने क्लिक करके शिफ्ट प्रेस करें तो ये जो है परफेक्ट स्क्वायर आपको सिलेक्शन बना के देगा। अगर आप ऐसे सिलेक्शन बनाएंगे तो आप फ्री रेक्टेंगल या स्क्वायर कुछ भी बना सकते हैं। तो यहाँ पे फिक्स्ड रेशो का ऑप्शन है, यहाँ पे वन टू वन सिलेक्ट है विड्थ और हाइट में। अगर अब मैं सिलेक्शन बनाऊंगा तो ये जो है परफेक्ट स्क्वायर बनाएगा। अगर यहाँ विड्थ टू और हाइट भी टू होगी तो भी ये स्क्वायर ही बनाएगा। यहाँ मैं विड्थ में टू करता हूँ और हाइट में जो है वन है, तो अब ये रेक्टेंगल बनाएगा। इसकी जो विड्थ है ये टू टाइम्स होगी इसकी हाइट से। तो इसी तरह आप कुछ भी वैल्यू दे के यहाँ पे सिलेक्शन बना सकते हैं। यहाँ पे फिक्स्ड साइज़ है, यहाँ पे 64 पिक्सल जो है वो सिलेक्टेड है विड्थ और हाइट में। अगर अब मैं सिलेक्शन बनाता हूँ तो ये ऑटोमेटिकली जो है 64 पिक्सल ही बनाएगा। आप इससे छोटा या बड़े सिलेक्शन नहीं बना सकते। तो आप देख सकते हैं ये 64 पिक्सल ही सिलेक्ट कर रहा है।
आप डिफरेंट वैल्यूज़ भी दे सकते हैं यहाँ पे। फॉर एग्ज़ाम्पल मैं यहाँ पे विड्थ जो है हंड्रेड सिलेक्ट करता हूँ और अब मैं बनाता हूँ। अब ये हंड्रेड पिक्सल जो है विड्थ है और हाइट जो है इसकी सिक्सटी फोर पिक्सल है। तो इसे मैं राइट क्लिक करके डी सिलेक्ट कर लेता हूँ। इसके अलावा हमारे पास इलेप्टिकल मार्की टूल है। इससे जो है हम एलिप्स सिलेक्शन बना सकते हैं, जिसे हम स्क्वायर भी कहते हैं। आप इससे ओवल भी बना सकते हैं। यहाँ इसके ऑप्शंस भी सेम है, लेकिन एक एंटी अलाइज का ऑप्शन दिया हुआ है। एंटी अलाइज का मतलब यह है कि एजेस जो है ये सिलेक्शन के, उसको सॉफ्ट बनाता है। अगर मैं इसको अनचेक कर दूँ और दोबारा सिलेक्शन बनाऊँ तो आप देख सकते हैं ये सिलेक्शन जो है सॉफ्ट नहीं है। तो मैं इसको यहाँ से लेयर को डुप्लीकेट करता हूँ और डिलीट प्रेस करता हूँ। आप देख सकते हैं रफ एजेस जो है ये बना रहा है यहाँ पे। अब मैं एंटी अलाइज को चेक करता हूँ और दोबारा जो है यहाँ पे सिलेक्शन बनाता हूँ। अब मैं इसको डिलीट करता हूँ। आप देख सकते हैं यहाँ पे जो एजेस हैं रफ हैं और इस सिलेक्शन के एजेस जो हैं ये सॉफ्ट हैं। तो यहाँ पे जो है ये कुछ फेडेड पिक्सल जो है वो सिलेक्ट कर लेता है और इसको जो है वो सॉफ्ट कर देता है। इस लेयर को मैं यहाँ से डिलीट करता हूँ। यहाँ पे हमारे पास फेदर का ऑप्शन दिया हुआ है। इसे हम यहाँ से क्लिक करके ट्रैक करके कम या ज़्यादा कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं इसको ज़ीरो ही रखूँगा। यहाँ पे आप जो वैल्यू देंगे नेक्स्ट टाइम भी वही वैल्यू जो है वो सिलेक्शन टूल में यूज़ होगी। तो अगर हम राइट क्लिक करें सिलेक्शन बना के तो यहाँ पे आप जो है फेदर अब सिलेक्ट कर सकते हैं। आप कुछ भी वैल्यू दे सकते हैं। तो इससे ये है कि नेक्स्ट टाइम जब आप बनाएँगे तो फेदर ज़ीरो ही होगा। तो फेदर देने के लिए आपको यहाँ पे राइट क्लिक करके फेदर पे दोबारा क्लिक करना होगा। तो यहाँ पे एक सिलेक्ट इनवर्स का ऑप्शन है। अगर मैं इस पर क्लिक करता हूँ तो ये बाहर वाला हिस्सा जो है इसको सिलेक्ट कर देगा और इसको जो है वो डी सिलेक्ट कर देगा।
तो अब मैं फेदर जो है वो सिलेक्ट करता हूँ 20 पिक्सल और एक न्यू लेयर बनाता हूँ और कीबोर्ड पे कंट्रोल बैक स्पेस प्रेस करता हूँ तो ये बैकग्राउंड कलर जो है इसने फिल कर दिया है सिलेक्शन वाले एरिया में। तो आप देख सकते हैं ये एक सॉफ्ट सिलेक्शन थी, इसलिए ये एक सॉफ्ट फ्रेम जो है इस इमेज के बाहर बन गया है। तो इसको मैं डिसलेक्ट करता हूँ और फिर से जो है मैं एक सिलेक्शन बनाता हूँ, न्यू लेयर, और इसका फेदर जो है वो 0.1 रखूँगा मैं और यहाँ पे सिलेक्ट इन्वर्स करके मैं कंट्रोल बैक स्पेस प्रेस करता हूँ। तो आप देख सकते हैं अब जो यहाँ पे एज बना है वो हार्ड है, क्योंकि फेदर जो है वो 0.1 था, इसलिए सिलेक्शन जो है वो सॉफ्ट नहीं थी, इसने जो है वो हार्ड फ्रेम बनाया है यहाँ पे। तो इसको मैं डीसिलेक्ट करता हूँ यहाँ से और इस लेयर को डिलीट करता हूँ। इसके अलावा यहाँ पे सिलेक्ट एंड मास्क का बटन है, इसको हम बाद में देखते हैं डिटेल में। तो यहाँ पे कुछ और टूल्स भी दिए हुए हैं। आप सिलेक्शन के ऑप्शंस जो हैं सिलेक्ट करने के बाद राइट क्लिक करके यहाँ पे देख सकते हैं, और इसके अलावा यहाँ पे क्लिक करके भी आप इसके ऑप्शंस जो हैं देख सकते हैं। अगर आप ऑल पे क्लिक करते हैं तो ये पूरा डॉक्यूमेंट जो है उसको सिलेक्ट कर देगा। मैं अंडू करता हूँ और डीसिलेक्ट भी कर सकते हैं यहाँ से, और साथ शॉर्टकट कीज़ भी यहाँ पे दी हुई हैं। और यहाँ पे भी इन्वर्स का ऑप्शन है, इसकी शॉर्टकट की जो है वो शिफ्ट कंट्रोल आई है। तो अगर आप शिफ्ट कंट्रोल आई प्रेस करेंगे तो ये इसको इन्वर्स कर देगा। इसके अलावा यहाँ पे कुछ और ऑप्शंस हैं। अगर यहाँ पे ऑल लेयर्स का ऑप्शन है, अगर मैं इस पर क्लिक करता हूँ तो ये अनलॉक्ड लेयर्स जो हैं वो सबको सिलेक्ट कर लेगा, और डी सिलेक्ट लेयर्स पे क्लिक करें तो ये सब लेयर्स को डी सिलेक्ट कर देगा। इसके अलावा आप फाइंड लेयर्स पे क्लिक करें तो यहाँ से कोई भी लेयर जो है उसका नेम आप सर्च कर सकते हैं। यहाँ पे आइसोलेट लेयर्स का ऑप्शन है। अगर मैं इस लेयर को सिलेक्ट करूँ और यहाँ से आइसोलेट लेयर्स पे क्लिक करूँ तो ये सिर्फ सिलेक्टेड लेयर जो है वो दिखाएगा, बाकी लेयर्स को यहाँ पे लेयर्स पैनल में हाइड कर देगा। यहाँ पे वो आपको दिखाई देंगी डॉक्यूमेंट में, लेकिन लेयर्स पैनल में जो है आपको दिखाई नहीं देगी। ये जो है आप डायरेक्टली यहाँ से भी आप इसको सिलेक्ट कर सकते हैं।
इसके अलावा कलर रेंज, फोकस एरिया, इनको हम बाद में देखते हैं। तो यहाँ पे मैं एक सिलेक्शन बनाता हूँ। यहाँ पे आप देख सकते हैं मॉडिफाई का ऑप्शन है। तो ये बॉर्डर है, इस पर क्लिक करें। आप विड्थ जो है पिक्सल में आप सिलेक्ट कर सकते हैं। मैं यहाँ पे टेन सिलेक्ट करता हूँ और ओके पे क्लिक करता हूँ। तो आप देख सकते हैं इसने जो है सिलेक्शन का एक बॉर्डर बना दिया है। अब अगर मैं इसको मास्क करूँ तो आप देख सकते हैं ये बॉर्डर जो है वो सिर्फ आपको दिखाई दे रहा है, बाकी सब कुछ इसने हाइड कर दिया है। इस तरह से आप सिलेक्शन करके बॉर्डर भी बना सकते हैं। और इसके अलावा आप इस सिलेक्शन को जो है स्मूथ कर सकते हैं। यहाँ पे आप रेडियस रख सकते हैं, कुछ भी सिलेक्शन जो है वो स्मूथ कर देगा। आप सिलेक्शन को एक्सपेंड कर सकते हैं। यहाँ पे 10 पिक्सल वैल्यू दी हुई है और मैं ओके प्रेस करता हूँ तो इसको जो है ये 10 पिक्सल एक्सपेंड कर देगा। इसके अलावा आप कॉन्ट्रैक्ट कर सकते हैं। तो अब मैं यहाँ पे 10 पिक्सल सिलेक्ट करता हूँ और ओके प्रेस करता हूँ तो ये दोबारा जो है इसने 10 पिक्सल इसको छोटा कर दिया है, मतलब कॉन्ट्रैक्ट कर दिया है। यहाँ एक्सपेंड के नीचे कॉन्ट्रैक्ट, सॉरी कॉन्ट्रैक्ट के नीचे फेदर का ऑप्शन दिया हुआ है, यहाँ से भी आप फेदर जो है वो सिलेक्ट कर सकते हैं। तो नीचे यहाँ पे एक ग्रो का ऑप्शन है, अगर मैं इस पर क्लिक करता हूँ वो कनेक्टेड पिक्सल्स के सिमिलर कलर जो है उसको सिलेक्ट कर देगा। अगर यहाँ से मैं सिमिलर क्लिक करता हूँ तो इस इमेज में जितने भी सिमिलर कलर होंगे ये उसको सिलेक्ट करेगा। तो यहाँ से मैं अंडू करता हूँ। तो यहाँ से मैं कंट्रोल डी प्रेस करता हूँ और इसको अनसिलेक्ट करता हूँ। इसके अलावा यहाँ पे जो है ट्रांसफॉर्म सिलेक्शन का ऑप्शन है, हम कोई भी सिलेक्शन बना के उसको ट्रांसफॉर्म कर सकते हैं, मतलब कि छोटा या बड़ा कर सकते हैं। और यहाँ पे एडिट इन क्विक मास्क का बटन दिया हुआ है और यहाँ से भी आप इसको एक्टिवेट कर सकते हैं।
तो आप देख सकते हैं जो सिलेक्टेड एरिया था वो अब वाइट नज़र आ रहा है और जो अनसिलेक्टेड एरिया है वो रेड नज़र आ रहा है और सिलेक्टेड लेयर जो थी इसको भी इसने रेड कर दिया है। अब हम ब्रश टूल से जो है वो सिलेक्शन बना सकते हैं। अगर आप ब्लैक कलर के साथ यहाँ पे पेंट करें तो ये इसको जो है अनसिलेक्ट कर रहा है और अगर वाइट कलर सिलेक्ट करके आप पेंट करेंगे तो इस एरिया को जो है ये सिलेक्ट करेगा। इस तरह से भी आप सिलेक्शन बना सकते हैं। इस पर अगर आप दोबारा क्लिक करें तो ये सिलेक्शन में चेंज हो जाएगा। यहाँ पे लोड और सेव सिलेक्शन का ऑप्शन है। आप कोई भी सिलेक्शन बना के इसको जो है सेव कर सकते हैं और बाद में आप इसको यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पे सेव सिलेक्शन पे क्लिक करें, आप कोई भी इसका नेम रखें। मैं यहाँ से फेस टाइप करता हूँ और ओके प्रेस करता हूँ। तो अब सिलेक्शन जो है ये सेव हो चुकी है। हम इसको यहाँ से जो है लोड कर सकते हैं। यहाँ से मैं फेस सिलेक्ट करता हूँ और ओके प्रेस करता हूँ तो आप देख सकते हैं सिलेक्शन जो है वो दोबारा जो यहाँ पे आ चुकी है। तो मार्की टूल्स के अलावा यहाँ पे हमारे पास लेसो टूल्स हैं। तो सबसे पहले जो है यहाँ पे लेसो टूल जो है ये फ्री हैंड लेसो टूल है। आप सिंपल पेंसिल टूल की तरह आप ड्रा कर सकते हैं लाइन और सिलेक्शन बना सकते हैं। इसके ऑप्शंस भी यहाँ पे दिए हुए हैं, सेम ऑप्शंस हैं। इसके अलावा पॉलीगोनल लेसो टूल है, यहाँ पे क्लिक करें तो इससे जो आप स्ट्रेट लाइंस जो हैं वो ड्रा कर सकते हैं और इससे सिलेक्शन बना सकते हैं। तो मैं कंट्रोल डी प्रेस करके अनसेलेक्ट करता हूँ। अगर आप कहीं पे सिलेक्शन बनाते हुए गलत जगह पे क्लिक कर देते हैं तो बैक जाने के लिए आपको बैक स्पेस प्रेस करनी होगी, आप अंडू नहीं कर सकते। बैक स्पेस से आप जो है वो इसको अंडू कर सकते हैं या फिर इसको ख़त्म करने के लिए एस्केप की प्रेस करें तो ये जो है इसको ख़त्म कर देगा। पॉलीगोनल लेसो टूल जो है ये स्ट्रेट लाइंस सिलेक्ट करने के लिए यूज़ होती है। इसके अलावा यहाँ पे मैग्नेटिक लेसो टूल है। तो अगर मैं यहाँ पे क्लिक करके, अब यहाँ पे मैं क्लिक नहीं कर रहा, मैंने एक बार ही क्लिक किया है। अब ये ऑटोमेटिकली जो है ये कलर डिफरेंस देख के सिलेक्शन बना रहा है। तो इजीली जो है आप इससे Selections बना सकते हैं।
तो आप देख सकते हैं कि इतनी जल्दी जो है इसने सिलेक्शन बना दी है। यहाँ टूल ऑप्शंस में इसके कुछ ऑप्शंस दिए हुए हैं। फेदर है, एंटी अलाइज है, यहाँ पे विड्थ दी हुई है। तो यहाँ पे मैंने 100 पिक्सल सिलेक्ट किया हुआ है। बाय डिफ़ॉल्ट ये 10 होता है यहाँ पे, और कंट्रास्ट भी 10 पिक्सल होता है। तो अगर आप विड्थ जो है वो ज़्यादा रखेंगे तो ये सिलेक्शन जो है ये थोड़ी टाइट बनाएगा। आ, मैं यहाँ पे अब क्लिक करता हूँ और इस कलर से जो है थोड़ा दूर जाता हूँ तो आप देख सकते हैं यहाँ पे जो है सिलेक्शन बना रहा है। और अगर मैं इसको हंड्रेड कर दूँ यहाँ पे तो अब आप देख सकते हैं कि इस मैं इसे दूर जो है वो लेके जा रहा हूँ, लेकिन ये जो है परफेक्ट सिलेक्शन बना रहा है। इससे जो है आप थोड़ा जल्दी सिलेक्शन बना सकते हैं। इसके अलावा हमारे पास यहाँ पे मैजिक वांड टूल है, इससे जो हम क्लिक करके सिमिलर कलर जो है वो सिलेक्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पे इसके ऑप्शंस दिए हुए हैं। पॉइंट सैंपल है, थ्री बाई थ्री एवरेज है, फाइव बाई फाइव। ये जो है अगर हम three by three average select करें तो ये जो है थ्री बाई थ्री पिक्सल्स के एरिया पे जो है उसको एवरेज निकाल के जो है उस कलर्स जो है उसको सिलेक्ट करता है। और सिमिलरली फाइव बाई फाइव जो है फाइव बाई फाइव पिक्सल के एवरेज निकाल के सिमिलर कलर जो है उनको सिलेक्ट करता है। तो यहाँ पे टॉलरेंस का ऑप्शन है, अगर हम इसको बढ़ाएंगे तो देख सकते हैं ये ज़्यादा एरिया सिलेक्ट कर रहा है। अब अगर हम इसको कम करते हैं, एट पे लेके आते हैं, तो अब जो है ये कम एरिया सिलेक्ट कर रहा है। तो बाय डिफ़ॉल्ट ये 32 पे होता है, मैं इसको 32 पे ही रखूँगा। यहाँ पे कॉन्टेजियस का ऑप्शन है, ये जो है अगर इसको हम अनचेक कर दें तो ये पूरी इमेज में जितने भी सिमिलर कलर हैं उनको जो है वो सिलेक्ट कर देगा। लेकिन अगर इसको चेक करें तो आप देख आप देख सकते हैं कि ये सिर्फ कनेक्टेड पिक्सल जो है सिर्फ उनको सिलेक्ट कर रहा है। तो Photoshop के न्यू वर्जन में यहाँ पे जो है सिलेक्ट सब्जेक्ट का ऑप्शन है, आप इस पे क्लिक करके सब्जेक्ट जो है उसको सिलेक्ट कर सकते हैं। तो आप देख सकते हैं इसने एआई को जो है यूज़ करके सब्जेक्ट को सिलेक्ट कर लिया।
मैजिक वांड टूल के अलावा यहाँ पे क्विक सिलेक्शन टूल है। तो पॉलीगोनल लेसो टूल जो है उसकी जगह पे क्विक सिलेक्शन टूल ज़्यादातर यूज़ हो रही होती है। तो ये ब्रश की तरह काम करता है, लेकिन जब आप इस पर क्लिक करें तो ये ऑटोमेटिकली जो है वो सिमिलर कलर्स के साथ सिलेक्शन बनाना शुरू कर देता है। तो आप देखें कितनी जल्दी जो है इसने सिलेक्शन बना लिया। तो अब मैं इसको यहाँ पे छोटा करूँगा और यहाँ से सिलेक्शन बनाता हूँ। अगर आप सिलेक्शन में से माइनस करना चाहते हैं तो आल्ट प्रेस करें और इसको अनसिलेक्ट कर दें। यहाँ पे ऑप्शन दिए हुए हैं, आप यहाँ से भी इस माइनस वाले आइकन पे क्लिक करके अनसिलेक्ट कर सकते हैं और प्लस वाले आइकन से आप जो है इसको ऐड टू सिलेक्शन कर सकते हैं। इसका ब्रश जो है इसका साइज़ छोटा बड़ा करने के लिए आप कीबोर्ड पे स्क्वायर ब्रैकेट्स यूज़ कर सकते हैं। राइट स्क्वायर ब्रैकेट से आप साइज़ बड़ा कर सकते हैं और लेफ़्ट स्क्वायर ब्रैकेट से साइज़ छोटा कर सकते हैं। इसके अलावा जो है आप आल्ट प्रेस करके और left sorry right mouse button press करके ड्रैग करें राइट पे तो ये बड़ा हो रहा है और लेफ़्ट पे ड्रैग करें तो ये छोटा हो रहा है और अगर ऊपर ड्रैग करेंगे तो ये जो हार्डनेस है इसको कम करेगा और अगर नीचे की तरफ ड्रैग करें तो ये हार्डनेस को बढ़ाएगा। शॉर्टकट कीज़ जो हैं आप इनको याद कर लें, इनकी मदद से जो है आप फास्ट काम कर सकते हैं। क्विक सिलेक्शन टूल के अलावा यहाँ पे ऑब्जेक्ट सिलेक्शन टूल है। तो यहाँ पे ऑप्शन में हमने लेसो सिलेक्ट किया हुआ है, आप रेक्टेंगल सिलेक्ट कर सकते हैं। तो यहाँ से मैं सिलेक्शन बनाता हूँ। तो आप देख सकते हैं इसने जो है सब्जेक्ट को डिटेक्ट करके इसको सिलेक्ट कर लिया है। इसको आप बाद में जो है क्विक सिलेक्शन टूल से भी ऐड कर सकते हैं। तो यहाँ पे सिलेक्ट एंड मास्क का ऑप्शन है, इसको देख लेते हैं। अगर इस पर क्लिक करें तो एक न्यू इंटरफेस जो है वो ओपन हो जाता है। तो यहाँ पे ऊपर जो है प्रीव्यू मोड दिया हुआ है, आप ओनियन स्किन, मार्चिंग आर्ट्स कुछ भी सिलेक्ट कर सकते हैं। इससे आपको जो है वो सिलेक्शन दिखाएगा जो आपने बनाई होगी। आ, मैं यहाँ पे सिलेक्ट सब्जेक्ट कर लेता हूँ।
आप देख सकते हैं यहाँ पे जो है आपको सिलेक्शन नज़र आ रही है। ओनियन स्किन जो है यहाँ पे आपको थोड़ा ट्रांसपेरेंट नज़र आएगा। तो मैं यहाँ से वाइट सिलेक्ट कर लेता हूँ और ओपेसिटी जो है इसकी हंड्रेड है। तो आप देख सकते हैं इसने हेयर्स को भी अच्छे तरीके से सिलेक्ट कर लिया है, लेकिन यहाँ पे रिफाइन हेयर का बटन दिया हुआ है। अगर इसको प्रेस करें तो मज़ीद जो है इन हेयर्स को जो है वो रिफाइन कर देगा। देख सकते हैं आप जो सिलेक्शन है वो और भी ज़्यादा अच्छी लग रही है। यहाँ पे कुछ बटन्स दिए हुए हैं। ये क्विक सिलेक्शन का बटन है, ये रिफाइन एज ब्रश टूल है। अगर यहाँ पे सिलेक्शन जो है सही नहीं बनती तो आप इससे जो है इसको रिफाइन कर सकते हैं। तो यहाँ पे भी मैं क्लिक करके रिफाइन कर लेता हूँ। यहाँ सिंपली ब्रश टूल है। यहाँ पे रेडियस का ऑप्शन दिया हुआ है। अगर हम इसको बढ़ाएं तो सिलेक्शन का रेडियस जो है ये इसको इंक्रीज़ कर देगा। मैं रिकमेंड करूँगा कि आप इसको ज़ीरो पे ही रखें। यहाँ से आप स्मूथनेस जो है इसको बढ़ा सकते हैं। देख सकते हैं सिलेक्शन जो है इसको स्मूथ कर रहा है। और यहाँ पे फेदर भी आप दे सकते हैं। इसके अलावा कंट्रास्ट का ऑप्शन है, ये कंट्रास्ट को बढ़ा रहा है, आप देख सकते हैं। यहाँ पे आप शिफ्ट एज अगर लेफ़्ट पे करें तो ये इसको सिलेक्शन को जो है अंदर की तरफ थोड़ा मूव कर रहा है। और अगर राइट पे इसको करें तो आप देख सकते हैं ये एजेस जो है वो उनमें सिलेक्शन जो है वो कम कर रहा है। तो इसको मैं ज़ीरो रखूँगा। यहाँ पे कुछ आउटपुट की सेटिंग्स है। आप आउटपुट टू सिलेक्शन करना चाहते हैं या लेयर मास्क। अगर मैं लेयर मास्क सिलेक्ट करके ओके प्रेस करता हूँ तो आप देख सकते हैं इसको मास्क कर दिया है और ये सिलेक्ट हो चुका है। तो यहाँ से मैं अंडू कर रहा हूँ और यहाँ पे मैंने एक सिलेक्शन बनाई हुई है। ये जो वुमेन है इसको मैंने कट आउट करके एक अलहदा से लेयर बनाई है। यहाँ पे मैंने एक solid fill colour adjustment layer जो है वो ऐड की हुई है। तो, तो अब मैं यहाँ से जो है रेक्टेंगल मार्की टूल सिलेक्ट करता हूँ और इस लेयर को जो है मैं सिलेक्ट कर लेता हूँ। और यहाँ पे हाँ सॉरी यहाँ पे नॉर्मल जो है मैं सेटिंग सिलेक्ट कर लेता हूँ।
अब मैं यहाँ पे सिलेक्शन बनाता हूँ और add to selection shift press करके जो है मैं एक और सिलेक्शन बना रहा हूँ और यहाँ पे भी एक सिलेक्शन बनाता हूँ। तो सिलेक्शन बनाने के बाद आप मूव टूल से जो है इसको मूव कर सकते हैं और आप मज़ेदार से इफ़ेक्ट जो हैं वो बना सकते हैं। जी तो आज के लिए बस इतना ही। क्लास थोड़ी लंबी हो रही है और बोरिंग हो रही है। नेक्स्ट इंशाल्लाह मैं एडवांस Selections पे भी एक वीडियो बनाऊंगा। अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें और नोटिफिकेशंस ऑन कर लें। अब मुलाकात होगी इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।